कुछ दिन पहले व्हाट्सएप ने अनाउंस किया था कि वो अपने पॉलिसीज़ में कुछ चेंज करेगा, कुछ बदलाव करेगा, जिसकी वजह से ये बातें कही जा रही थी कि व्हाट्सएप यूज़र्स की जो Privacy है उसको खतरा होगा। उसमें ये कहा जा रहा था कि व्हाट्सएप यूज़र्स द्वारा जो कन्वर्जेशंस है, जो चैटिंग है, जो वीडियो चैटिंग है या किसी अदर तरीके की जो इन्फॉर्मेशन है उसको स्टोर किया जाएगा व्हाट्सएप द्वारा और उस Data को किसी अदर प्लेटफॉर्म पे शेयर किया जा सकता है और साथ ही साथ आपके जो लोकेशन उसको ट्रेस किया जा सकता है। बट व्हाट्सएप ने इस बात को ध्यान में रखते हुए उसने अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे एक स्टेटस अपडेट किया है, जो स्टेटस अपडेट किया है जिसमें साफ-साफ उन्होंने कहा है कि उन्होंने इस तरीके का ऐसा कुछ काम नहीं करेंगे जिससे कि उनके जो यूज़र्स हैं उनकी Privacy में कुछ प्रॉब्लम आए। जैसा कि हम देख सकते हैं उसमें लिखा है कि we are committed to your privacy, वो आपके Privacy को लेके कमिटेड है, उसमें वो किसी भी तरीके का कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे। व्हाट्सएप कांट रीड और listen to your personal conversations as they are into it encrypted. WhatsApp clear कहता है कि वो आपके द्वारा जो भी कन्वर्जेशन होता है ना ही वो उसको पढ़ेगा ना ही वो उसको सुनेगा, वो गोपनीय रखा जाएगा। WhatsApp can't see your shared location, आप जो भी लोकेशन शेयर करते हैं व्हाट्सएप उसको नहीं देखेगा, उसने क्लियर कट कहा है अपने स्टेटस में, आप देख सकते हैं। WhatsApp does not share your contacts with Facebook, WhatsApp जो है वो आपके कॉन्टैक्ट्स को फेसबुक पे शेयर नहीं करेगा। व्हाट्सएप ने आज ही, आज डेट है एटीन्थ ऑफ जनवरी 2021, उसने क्लियर ये कहा है, अपने स्टेटस में अपडेट किया है कि वो ऐसा कोई भी काम नहीं करेगा जिससे उनके यूज़र्स को किसी भी तरीके की परेशानी हो या उनकी जो Privacy हो उसको नुकसान हो।